हेलो स्टूडेंट्स, chaala khondah के एक और वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज के वीडियो में हम लोग कोड़ा राजी का नेक्स्ट पार्ट करने वाले हैं। अब तक हमने सात पार्ट पढ़ लिया है, आज हम लोग आठवां पार्ट पढ़ने जा रहे हैं। पिछले वीडियो में हम लोग दूसरा खंड का तीसरा दृश्य तक पढ़े थे। आज हम लोग दूसरा खंड का चौथा दृश्य करने वाले हैं और दो तीन दृश्य बचा हुआ है, उसको हम लोग दो तीन वीडियो में ख़त्म कर देंगे। काफ़ी लंबा नाटक है, नाटक लंबा ही रहता है, तो इसको हम लोग लाइन बाय लाइन पढ़ रहे हैं तो टाइम लगेगा। और अगर एग्ज़ाम में अच्छा करना है तो पूरा अच्छे से पढ़ना भी ज़रूरी है, क्योंकि बीच का कुछ एक लाइन उठा के दे देगा और उसके बारे में पूछेगा तो अगर नहीं पढ़े रहेंगे तो दिक्कत हो जाएगा। क्वेश्चन आंसर तो हम लोग करेंगे ही, लेकिन क्वेश्चन आंसर में भी सारा कुछ कवर होना पॉसिबल नहीं होता है, तो एक बार इसको भी पढ़ना बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। तो हम लोग को पता है कि जब हम लोग नाटक पढ़ रहे होते हैं तो हम लोगों को क्या करना है, हम लोगों को अपने आप को दर्शक समझना है और हम लोगों को ये इमेजिन करना है कि हम लोग बैठ के नाटक को देख रहे हैं। तो जो चीज़ भी हम लोग पढ़ेंगे उसको हम लोगों को इमेजिन करना है कि हम लोग उसको मंच में देख रहे हैं। तो जब भी नया दृश्य शुरू होता है, मतलब स्टेज खुल रहा है, पर्दा खुल रहा है, अब स्टेज में हम लोगों को क्या-क्या दिखाई देगा उसको अभी हम लोग यहाँ पे पढ़ेंगे। तो यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है हम लोगों को, सेठ फकीर चंदस ही कोठी सुगिया फर्श सींचा लगी, सेठस खबर कागज पढ़ा लिख कर अदस, दरा सुगियन कनेक की एरदस एरदस सुगिया तंगै नलख ही तिहानो रई। तो ये चीज बताया जा रहा है कि हम लोगों को नाटक जब चल रहा है तो पर्दा जब खुलता है तो उस समय हम लोगों को स्टेज में क्या दिखेगा, दृश्य खुलता है तो। तो अगर हम लोग नाटक का मंचन देख रहे होते तो ये चीज़ बताया नहीं जाता, ये चीज़ हम लोग देखते वहाँ पे। तो क्या देखते कि सेठ फकीरचंद मंच में है और सेठ फकीरचंद कहाँ पे है, अपने कोठी में है, अपना घर बंगला जो भी है वहाँ पे है, और सुगिया उस घर का फर्श को साफ कर रही है। पिछला दृश्य में हम लोग देखे थे कि सुगिया को गरजू काम करने के लिए भेजने वाला रहता है, तो काम करने आ चुकी है, अब फर्श को साफ कर रही है, सेठ का घर का फर्श को। और सेठ क्या कर रहा है, सेठ अखबार पढ़ रहा है, बैठ के अखबार पढ़ रहा है, और अखबार पढ़ते पढ़ते एकदम कनखी नजर से ऐसा करके सुगिया को देखता है, क्योंकि उस सेठ तो सुगिया के ऊपर बुरा नजर डाल रहा है, तो ऐसे कनक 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 के तिरछी नजर से उसको देखता रहता है। और सुगिया उसको कुछ पता नहीं है, वो अपना बिंदास अपना पोछा लगा रही है, फर्श को साफ कर रही है। तो ये हम लोगों को दृश्य खुलते हुए दिखता है स्टेज में।
तो वीडियो को और आगे बढ़ाने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और अंत तक देखिए, अगर अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। और अगर आप लोगों को मेरा मेहनत अच्छा लगता है, आप लोग इसको अप्रिसिएट करते हैं कि मैं आप लोगों के लिए इतना अच्छा वीडियो लेके आता हूँ, तो आप लोगों के लिए भी मेरे पास एक काम है। आप लोग क्या करेंगे, मेरे लिए कम से कम 5 लोगों को इस वीडियो को भेजिए जिनको कि इस वीडियो की ज़रूरत हो सकती है, ताकि उनको तो लाभ मिलेगा मिलेगा ही मिलेगा, मेरे चैनल को भी ग्रोथ करने में थोड़ा सा मदद मिलेगा। और थोड़ा सा टाइम निकाल के कमेंट जरूर कीजिए। मैं आप लोगों के लिए काफ़ी टाइम निकाल के मेहनत करके पीडीएफ तैयार करता हूँ, फिर वीडियो बनाता हूँ, तो थोड़े से उम्मीद मैं भी करता हूँ कि आप लोग भी कम से कम एक कमेंट जरूर करें। वीडियो के बारे में लिखें, कैसा लगा वो बताएं, आगे की वीडियो में क्या चाहिए वो बताएं, कुछ नहीं तो कम से कम जोहार लिख दीजिए। तो चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो अब सेठ बैठा हुआ है, सेठ अब सुगिया को बोलता है, सुगिया पूरा नलख ननय निंग्है ख़ेक्खा मड़ख़ो कालो। तो अब सुगिया को बोल रहा है कि उतना ही काम करो, तुम्हारा हाथ गंदा हो जाएगा, बोल रहा है सेठ, है ना। तो सुगिया उसको जवाब देती है, सुगिया बोलती, ख़ेक्खन मल मड़ख़ोन होले नलख एकासे मनो उर्बायो। तो बोलती है कि अगर हाथ वो गंदा नहीं करेंगे मालिक तो काम कैसे होगा। तो सेठ उसको फिर बोलता है, इन्ना ही मंजा, बरा इसन ओक्कय उंगुड़। तो बोलता है, चलो चलो आज के लिए हो गया, आज यहाँ पे आके चलो बैठो, ऐसे बोल रहा है उसको सेठ। तो सुगिया बोलती है, मला उर्बायो, ओक्कोन होले दिरी मनो कालो, ढेर नलख रई, सरबोन चप्पोन होले जुन डेरा किर्रोन। तो बोलती है कि नहीं नहीं मालिक, बहुत काम है, बैठेंगे तो काम करने में देरी हो जाएगा और उसके कारण हमको घर जाने में भी देरी हो जाएगा। फिर बोल रही सरबोन, सरबोन यानी कि जल्दी जल्दी करेंगे, सरबोन चप्पोन होले जुन डेरा किर्रोन, बोल रही जल्दी जल्दी काम खत्म करेंगे तब ना डेरा लौटेंगे जल्दी से। तो सेठ बोलता है उसको, एन्देरगे इन्ना माख़ा इसन रओय होले एन होले मल बनो। तो बोलता है कि क्यों, आज रात यहाँ रुकोगी तो नहीं बनेगा, बोल रहा है। तो सुगिया बोलती है, धत मला, एंग्है आलस गे मंडी ने खट्टो, और एन मुक्का आली निंग्है ई कुठी नू एकासे रओन। तो बोलती है, धत, अगर हम यहाँ पे रहेंगे तो मेरा आदमी को, मेरा पति को खाना कौन देगा? और हम औरत जात हैं, तुम्हारे इस कोठी में हम कैसे रह सकते हैं, बोल रही है। तो सेठ बोलता है, अन्नेम एकासे एन रअदन। तो बोल रहा है कि वैसे ही जैसे हम रहते हैं, बोल रहा है। तो सुगिया बोलती है, धैत मला का, एन मा रओन।
बोलती है कि नहीं नहीं, हम नहीं रहेंगे, बोल रही है। तो सेठ बोलता है, अच्छा सुगिया, निंगन ओन्टा कत्था मेन्दन, नीन बेंजरकी रअदी केनहोर अन्नु हूँ निंग्है कपड़े नू सिंदरी मल्ला एन्देरगे? तो बोलता है, अच्छा सुगिया, एक बात बताओ कि तुम तो शादी की हो, फिर भी तुम्हारा कपार में सिंदूर नहीं दिखता है, ऐसा क्यों? ऐसे बोल रहा है। तो सुगिया बोलती है, लजरनुम, थोड़ा शर्माती है, फिर बोलती है, सिंदरी टूड़रना ही बेड़ा मल्ला अंड़सका। तो बोलती है कि शर्माते हुए बोलती है, सिंदूर लगाने का भी टाइम नहीं पहुंचा है, बोल रही है। तो सेठ उसको बोलता है, बोले, अक्कु गूटी नीम मल्ला बेंजरका? तो फिर उसको नहीं जानने जैसा पूछ रहा है कि अभी तक तुम लोग शादी नहीं किए हो, बोल रहा है। सुगिया बोलते हैं, सुगिया बोलती है, मला, और थोड़ा सा सुकबुका के बोलती है, मला अचरन ऐंठी, है ना। उसके बाद फिर अपना अचरा को समेटती है। उसको थोड़ा सा लग जाता है कि ये कुछ ना कुछ गड़बड़ है, है ना। तो फिर सेठ बोलता है, कुंवारेम रअदर होले इकला बेंजरोर अन्ती। तो बोलता है कि अच्छा, तो तुम लोग कुंवारे हो तो शादी कब करोगे? तो सुगिया बोलती है, हेड्डे ती ख़ेख़लन लिसनुम। तो आदमी लोग से कभी भी बात बात करोगे, कुछ आ, उनसे पूछोगे, तो उन लोग जब मन में कुछ सोचता है तो थोड़ा सा पैर को ऐसे ऐसे लेसता है ना, पैर को थोड़ा सा इधर उधर करता है, फिर हाथ को ऐसे ऐसे करता है। तो उसी टाइप से सुगिया अपना पैर को लेस रही है, मतलब पैर को थोड़ा थोड़ा आगे पीछे कर रही है और जमीन में ऐसे ऐसे करके लेस रही है। देश किर्रोम की बेंजरोम, बोल रही है। उसके बाद बोलती है कि जब हम लोग अपना राज लौट जाएंगे, अपना देश लौट जाएंगे, तब शादी करेंगे। तो सेठ बोलता है, और ओन्टा कत्था मेन्दन, एन्दरा गरजूसिन नीन सत्तेम मया प्रेम नंदी का? तो बोल रहा है कि और एक बात पूछते हैं तुमको, क्या तुम गरजू को एकदम सच में प्यार करती हो? तो सुगिया बोलती है, कुक्कन गड़ार की लजरनुम। तो अपना मुंडी को ऐसे झुकाती, थोड़ा थोड़ा शर्माती है और बोलती है, हाँ, बोलती है। तो सेठ बोलता है, ठकदी का? वो बोलता है कि कहीं झूठ तो तुम नहीं ना बोल रही हो मेरे से, बोलता है। तो सुगिया बोलती है, उसको जवाब देती है, आसिन मया प्रेम मल नन्ना होले आस गने नागपुर ती कोड़ा राजी एन्देर ना बोंगोन की बरोन दने। बोलती है कि अगर हम उससे प्यार नहीं करते तो उसके साथ हम नागपुर को छोड़ के यहाँ पे कोड़ा राजी में काम करने के लिए भाग के क्यों आते? तो सेठ उसको बोलता है, एन्दरा आस हूँ निंगन औंदम मया नन्दस। तो बोलता है कि क्या वो भी तुमको उतना ही प्यार करता है जितना कि तुम उससे प्यार करती हो? तो सुगिया बोल रही है लजरनुम, फिर से शर्माते हुए बोलती है, हम्म, ऐसे करके बोलती है, जवाब देती है उसको। तो सेठ बोलता है, एन्दरा एंग्है ती हूँ बग्गे, बोलता है, क्या मेरे से भी ज्यादा प्यार करता है वो? तो सुगिया बोलती है उसको, है कटरनुम, उसको थोड़ा सा आश्चर्य होता है, तो आश्चर्य के साथ बोलती, एन्दरा? उसको विश्वास नहीं हो रहा है कि सेठ ऐसा बोल सकता है। तो सेठ बोलता है, हाँ सुगिया, एन हूँ निंगन मया नन्दन, मुदा एकासे बओन, निंग्है ई सोना लेखे कायन मेहनत मजदूरी नू गलबा चिआ लगदी। ई भरी जवानी तकलीफ सहना गही मल्ला मुदा आराम गही सोना समय हिके। चा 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 एरा एरर की एंगा बड़ा दुख लग्गी। तो अब सेठ उसको फंसाने का कोशिश कर रहा है अपने बातों में, बोल रहा है, हाँ सुगिया, हम भी तुमसे प्यार करते हैं, लेकिन कैसे बोलेंगे? तुम्हारा ये सोना जैसा शरीर, मतलब उसका तारीफ कर रहा है कि तुम्हारा ये सोना जैसा सुंदर शरीर को तुम मेहनत मजदूरी करके गला दे रही हो, इसको तुम बर्बाद कर रही हो, और इतना भरी जवानी में तुम इतना दुख तकलीफ सह रही हो, बोल रहा है। और बोल रहा है कि इतना भरी जवानी में तुमको तकलीफ सहने का जरूरत नहीं है, मुदा आराम गही सोना समय हिके। बोल रहा है कि तुमको अभी आराम करने का टाइम है और अच्छे से रहने का टाइम है। और बोलता है कि एरर की एंगा बड़ा दुख लगी, बोलता है कि तुमको इस तरह से देख के हमको बहुत ही ज्यादा दुख होता है। तो सुगिया बोलती है, कूल पोसा गे नलख तो नन्नम मनी हुजूर, मजबूरी हूँ हिके, एकासे बओन एन। तो बोलती है कि पेट पालने के लिए तो मजदूरी काम करना तो पड़ता ही है और मजबूरी भी है, कैसे हम आपको बताएंगे, बोल रही है। तो सेठ बोलता है, मजबूरी? हा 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 बोल के हंसता है। फिर बोलता है, मजबूरी एका ओड़ा ही नाम हिके बलदन एन। तो बोलता है कि ये मजबूरी किस चिड़िया का नाम है, हमको नहीं पता है। मुदा अगर नीन जिनगी नू सुख चैन और सम्मान ती उज्जा बिद्दी होले एंगन संग चिआ गे तैयार मनय। तो बोलता है कि ये मजबूरी किस चिड़िया का नाम है हम तो नहीं जानते हैं, लेकिन अगर तुम जिंदगी में सुख चैन से और सम्मान से जीना चाहती हो तो मेरे साथ रहने के लिए, मेरा साथ देने के लिए तैयार हो जाओ। तो सुगिया उसको जवाब देती है, एन्दरा, एन्दरा बाचकय? वो बोलती है, क्या, क्या, क्या बोले? उसको विश्वास नहीं हो रहा है ना। तो सेठ बोलता है, हाँ हाँ, अरे निंग मेतस गरजूस हूँ एका लेखा आलस हिकदस। तो बोल रहे हैं, हाँ हाँ, तुम ठीक सुनी हो, और तुम्हारा ये गरजू कैसा आदमी है, बोल रहे हैं। तो सुगिया बोलती, एल्चनुम। अब उसको थोड़ा डर लगता है, बोलता है, एन्देर नंजस दरा? उसको लगा कि गरजू कुछ किया होगा। तो बोलती है, अच्छा, क्या किया, क्या किया, बोल रही है। तो सेठ उसको बोलता है, निंग्है पूंप लेखा कायन नलख नन्ता नन्ता गिमचा चिआ लगदस। ई बेड़ा नू गा निंगन सिंगार पतर ननर की बेल कुके बेसे रअना रहचा। मुदा छी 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 नलख नना लगदी। एवंदा सोग्गे ही कत्था हिके।
तो सेठ उसको बोलता है, तुम्हारा ये फूल जैसा शरीर, फूल जैसा बदन, इसको काम करवा करवा के वो एकदम बर्बाद कर दे रहा है। इस समय में, ऐसा जवानी के समय में तुमको तो सिंगार पितार करके एकदम रानी की बेटी जैसा रहना चाहिए था, ऐसे बोल रहा है। बेल कुके मतलब रानी की बेटी, है ना। मुदा लेकिन छी छी नलख नना लगदी एवंदा सोग्गे की कत्था हिके। तो बोलता है, लेकिन तुम तो काम कर रही हो, कितना दया का बात है, कितना सोग्गे का बात है। तो सुगिया उसको बोलती है, एंग्है गरीबी मइय्याँ अम्बा अलखा उर्बायो। तो बोलती है कि मेरा गरीबी के ऊपर मत हंसो मालिक। तो सेठ उसको बोलता है, गरीबी एन्दरा हिके अख़दी? तो उसको बोल रहा है, गरीबी क्या है जानती हो? गरीबी श्राप हिके सुगिया, अभिशाप हिके। उसको बोल रहा है कि गरीबी श्राप है सुगिया, ये एक अभिशाप है। निंग्है बेसे सुन्दराही पेल्लो गे तो गरीब की जिंदगी नरक की जिंदगी हिके। बोल रहा है कि तुम्हारे जैसे सुंदर लड़की के लिए गरीब का जिंदगी तो नरक का जिंदगी है। कंटिक घोखाय की एराय, बोलता है कि थोड़ा सोचो और समझो, देखो, निंग्है गरजुस गही रहना गही ठिकाना और ओन्ना मोख़ना गही आधा कुल ओन्ना अरा एटरका लहंगा ती जिंदगी खेपना ईद का जिंदगी हिके। बोल रहा है कि तुम्हारा गरजू को देखो, उसका ना रहने का ठिकाना है, ना खाने पीने का ठिकाना है। आधा पेट खा के ये फटा हुआ लहंगा पहन के जीना, ये कोई जिंदगी है? उसको बोल रहा है। तो सुगिया बोल रही है, एंगा गे ई जिंदगी नू सुख दरा चैन रई। तो उसको जवाब देती है, हमको इसी जिंदगी में एकदम सुख और चैन मिलता है, बोल रही है। तो सेठ उसको बोलता है, मला मला, नीन झूठ बआ लगदी, मानिम निंगा ऐसो आराम अरा धन खुर्जी गही लोभ मल्ला। अगर मल्ला दिम होले नागपुर अम्बर की कोड़ा राजी एन्देर गे बरचकी, दौलत अरजा गे, संपत्ति जोड़ा गे तो। उसको बोलता है, नहीं नहीं नहीं, तुम झूठ बोल रही हो, तुमको ऐशो आराम का जिंदगी चाहिए, तुमको पैसा कौड़ी का लालच नहीं है, उसको पूछ रहा है। अगर नहीं होता तो तुम नागपुर को छोड़ के यहाँ पे कोड़ा राजी में क्यों आती? पैसा कमाने के लिए आई हो ना, संपत्ति जोड़ने के लिए आई हो ना, बोल रहा है उसको। सुगिया बोलती, हाँ। तो सेठ उसको फिर बोलता है, औंगे एन बादन सुगिया, ओन माख़ा एंगने बितबाय की एरय, सगर माख़ा नू निंग्है मजबूरी जरा एसन छपित मनो कालो नीन अख़ा हूँ बल्लोय। तो इसको बोल रहा है, इसीलिए बोल रहे हैं सुगिया। अब यहाँ पे थोड़ा सा अच्छा नहीं है, लेकिन फिर भी नाटक है तो हम लोग इसको बोलेंगे। तो क्या बोलता है कि एक रात मेरे साथ बिताओ और पूरा रात, एक रात बिताने के बाद भर रात में तुम्हारा गरीबी कहाँ चला जाएगा तुमको पता भी नहीं चलेगा, उसको बोल रहा है। तो उसको अब वो पूरा एकदम साफ साफ उसको अपना मन का बात कह रहा है कि वो उसके बारे में क्या सोचता है और उसके साथ वो क्या करना चाहता है। अब वो कुछ भी चाल वाल नहीं खेल रहा है, एकदम वो अपना जो इरादा है उसको सुगिया को बता रहा है। तो सुगिया बोलती, छी छी छी, ईद इकला हूँ मला मना पुल्ली। वो बोल रही, नहीं नहीं नहीं, ऐसा कभी भी नहीं हो सकता है। नन्ना मेतर की पत्त नू घोखना हूँ पाप हिके एंगा गे। तो बोलती कि ऐसा दूसरा मर्द के बारे में सोचना भी मेरे लिए पाप है, बोल रही है। तो सेठ उसको बोलता है, अरे गुल्ली लआय पाप और पुण्यन, नीन गरजूसिन अम्बय की एंग गुसन चइल बरआय। तो उसको बोलता है, अरे ये पाप और पुण्य को गोली मारो, तुम गरजू को, गरजू को छोड़ो और मेरे पास आ जाओ। तो सुगिया बोलती है, मला मला उर्बायो, इबड़ा कत्था दाव मल्ली, एन कादन। तो फिर वो समझ जाती है कि सेठ अब उसके ऊपर गंदी नजर डाल रहा है और वो अच्छा नहीं है। तो बोलती है, मला मला उर्बायो, ये अच्छा बात नहीं है, हम जा रहे हैं, वहां से जाना चाहती है। सेठ छेकनुम, अब सेठ उसको रोक लेता है और बोलता है, एन मानिम बआ लगदन सुगिया, निंगन बेल मुक्का बेसे उइयोन। तो फिर कप्पदस। तो फिर सेठ उसको छेकता है, रोकता है, उसका रास्ता रोकता है और बोलता है, हम सच सच बोल रहे हैं सुगिया, तुम एकदम रानी की तरह हम तुमको रखेंगे, बोल के उसको फिर छूने लगता है। तो सुगिया बोलती, छी, एंगन अम्बा एसरा, एन नन्नर गही मुक्का ख़द्दन, ख़द्द हिकदन। तो बोल रही है कि छी छी छी, चलो हमको मत छुओ, हम किसी और की औरत हैं, बोल रही है। तो सेठ बोलता है उसको, मानिम बअदन सुगिया, एन निंगन बेंजरा बेद्दन। तो बोलता है कि सुगिया को फिर से वो कि हम सच सच बोल रहे हैं सुगिया, हम तुमसे शादी करना चाहते हैं। तो सुगिया उसकी बोलती है, मला मला हुजूर, ईद मना पुल्ली, एंगन क्षमा नना, एंगन काला चिआ। तो बोलती है, नहीं नहीं हुजूर, ये सब नहीं हो सकता है, हमको माफ करो, हमको यहाँ से जाने दो। तो सेठ उसको बोलता है फिर, फकीर चंदस गही हेक्का ती बुचड़ारना एवंदा सेब्बा मल्ला, आदि तरा कादस। तो फिर सेठ अब और भी ज्यादा क्रूर हो गया है और बोलता है कि सेठ फकीर चंद का हाथ से छूटना, बुचड़ारना मतलब छूटना, इतना मुश्किल नहीं है, बच के निकलना इतना मुश्किल नहीं है, सॉरी, बच के निकलना इतना आसान नहीं है, सेब्बा मल्ला मतलब आसान नहीं है, है ना। तो सेठ का हाथ से बचना इतना आसान नहीं है। फिर उसकी तरफ जाता है। फिर सुगिया उसको बोलती है, मला उर्बायो, होन्ने भैर मल्ला, एन इज्जत की भीख नेआ लगदन, एन निंग्है खेड्डे मूली नू खतरा लगदन, एंगन काला चिआ, फकीरस गही खेड्डन धरी। तो फिर उसको बोलती है, मला उर्बायो, एन्ने भैर मला। उसको फिर मतलब गिड़गिड़ा रही है, बोलती है कि नहीं नहीं उर्बायो मालिक, ऐसा केवल मत करो, हम अपना इज्जत का भा-, भीख मांगते हैं। और उसका पैर को पकड़ती है और उसको बोलती है कि हमको यहाँ से जाने दो। सेठ बोलता है, ऊँ, ऊँ, निंग्है अड्डा ई खेड्डे मूली नू मल्ला, कोई पेल्लो निंगा गे तो एन अड्डा उइका रअदन।
चोआय बोलता है उसको। फिर खेवचा बेद्दस, तो उसको बोलता है कि नहीं नहीं, तुम्हारा ये जगह जो है वो पैर में नहीं है, बोलता है उसको। फिर पकड़ के उठाने की कोशिश करता है और बोलता है कि तुम्हारा लिए जगह तो हम रख दिए हैं, और फिर उसको ये पोटरने का कोशिश करता है, है ना। तो सुगिया हिचड़ारनुम, फिर सुगिया छूटने का कोशिश करते हुए, छूटते हुए, ऐसा हिचड़ते हुए, ताकत लगाते हुए बोलती है, निंगा तनिको लज्जे बिज्जे मल्ला, कोहा आल मनर की सन्नी घोख उकदय, पपहा एसला आला हिकदय नीन आला, अल्ला हिकदय नीन अल्ला बोलती है, है ना। तो उसको बोलती है कि छूटते हुए बोलती है, तुमको थोड़ा भी शर्म, लाज शर्म नहीं है, इतना बड़ा आदमी हो के एकदम छोटा सा सोच रखते हो, पपहा हो तुम, पापी हो तुम, कुत्ता हो कुत्ता तुम, बोल के उसको डांट रही है। तो सेठ अगुवारनुम, अब सेठ फिर से उससे आगे निकल जाता है। अब वो हिचड़ा गई है ना सुगिया, फिर भागने की कोशिश करती है, तो सेठ उससे फिर से आगे आ जाता है, बोलता है, अल्ला हिकदन का आल हिकदन, अक्कु नीम एदोन चिओन। तो उसको बोल रहा है कि हम कुत्ता हैं कि आदमी हैं, अभी के अभी तुमको हम दिखा देंगे। सुगिया पिछली किर्री। अब सेठ उससे आगे आ जाता है तो सुगिया थोड़ा सा पीछे लौट जाती है। तो सेठ फकीरस तंग्है सिकारन सेब्बा नू मल औंदस अख़दी, एंग्है ख़ेक्खा अजगड़ नू पोख्ता रई, बोंगा पोल्लोय। तो उसको बोलता है, सेठ फकीर चंद का शिकार इतना आसानी से बच के नहीं निकल सकता है, तुमको पता है, बोल रहा है उसको। बोल रहा है कि मेरा हाथ बहुत मजबूत है, तुम नहीं भाग पाओगी। बोंगा कादस की सुगिया गही बड़िन धरदस की नतकदस, फिर दौड़ते हुए जाता है और उसका बाँह को पकड़ के खींचता है। तो सुगिया बोलती है, छुटरा गे चिहुट नन्नुम। फिर वो छुटने का कोशिश करते हुए बोलती है, एंगन मला बेरी चिचियारोन चिओन एन। तो उसको बोलती है कि हमको छोड़ो नहीं तो हम चिल्लाएंगे। तो सेठ उसको फिर बोलता है, निंग्है चिचियारनन मेना गे इसन ने हूँ मल्लर, मेनर की हूँ निंगन बचबआ गे मल बरोर। ईद निंग्है उर्बस गही कुठी हिके, सेठ फकीर चंदस गही बंगला। तो उसको बोलता है कि तुम्हारा चिल्लाने का आवाज किसी को सुनाई नहीं देगा, अगर कोई सुन भी लेगा तो यहाँ पे बचाने के लिए कोई नहीं आएगा। ये सेठ फकीर चंद का कोठी है, सेठ फकीर चंद का बंगला है, बोल रहा है उसको। सुगिया बोलती है उसको, जोर से चिचियारनुम, चिल्लाती है वो, बोलती है, एंगन अम्बा पपहा दोगला। तो उसको चिल्लाते हुए बोलती है, हमको छोड़ो छोड़ो पापी दोगला, बोल रही है। तो फिर अब राधा का एंट्री होता है। राधा कोरार की, नेकन धरा पछरा नना लगदय को, ए पपहा दोगला। फिर राधा भी घुसती है, बोलती है, किसको किसको तुम धर पकड़ कर रहे हो, एकदम पापी आदमी हो तुम, बोल रही है। तो सेठ सुगियन अम्बनो। अब सेठ सुगिया को छोड़ देता है, राधा आ जाती है तो, और राधा को बोलता है, अरे राधा, एंग्है कोठरी नू कोरना ही, कोरना से एन्देर चाड़ मंजा निंग्है। उसको डांट रहा है, बोल रहा है कि मेरा कोठी में घुसने का तुमको क्या जरूरत पड़ा? सुगिया बुझड़ारी की बुंगी काली। सुगिया इसका मौका का फायदा उठा के छूट के भाग जाती है। अब राधा उसको बोलती, किचका, एंगन मेंदय, पेल्लारिन टकच टकच ओन्दरदय की आर गही इज्जत बर्बाद नन्दय। एरा निंगा लज्जे मल लग्गी नाद एसला। उसको फिर बोलती है कि मरा हुआ आदमी हमको पूछते हो, लड़की लोग को ठग ठग के यहाँ लेके आते हो, उनका इज्जत को बर्बाद करते हो, तुमको थोड़ा भी शर्म नहीं लगता है? नाद एसला मतलब, नाद मतलब, नाद मतलब राक्षस, राक्षस इस टाइप का बोल सकते हैं। नाद मतलब भूत होता है, तो राक्षस इस टाइप का, या फिर बुरा आदमी जो भी है। तो सेठ, एरा राधा, ईद एंग्है व्यक्तिगत मामला हिके, नीन मझी नू अमके बरा। तो उसको बोल रहा है कि ये मेरा व्यक्तिगत मामला है राधा, देखो तुम इसके बीच में मत आओ। तो राधा उसको बोलती है, अना को पपहा, निंग्है बेटी बहिन मल्लर दरा का? उसको बोल रही है, अरे पापी, तुम्हारा बहन बेटी नहीं है, बोल रही है। तो राधा उसको बोलता है, नीन बग्गे सवाल अम्बा ननय, एंग गुसन बोंगा इसलिक। तो उसको बोलता है कि मेरे सामने तुम ज्यादा सवाल मत करो, यहाँ से चलो भागो, बोल रहा है। तो राधा बोलती है, एंगन कुदबाना एवंदा सेब्बा मल्ला फकीर, एन ओन्टा ओन्टा दोकरा कौड़ी के हिसाब होओन तबे कालोन। उसको बोलती है कि हमको भगाना इतना आसान नहीं है फकीर, एक एक पैसा का हिसाब लेंगे तभी यहाँ से हम जाएंगे, बोल रही है। दोकरा मतलब पैसा, है ना। और सेठ बोलता है, बुंगदी होले, बुंगदी होले बोंगा मला, बिरी गुली लओन चिओन एन। तो उसको बोलता है कि भाग, भागती है तो भागो यहाँ से, नहीं तो हम तुमको गोली मार देंगे, बोल रहा है। तो राधा बोलती है, एंगन लवा गे अक्कु गूटी गुली मल्ला बंचका फकीर, और जोक उल्ला अस्पैड़ा एरा, इकला निंग्है पाप की भंडा नींदो कि खोटरो अउला एंग्है खेना हूँ मनो। एन निंग्है डोड़सारन एरा गे उजते रओन, चाँड़े मल खेओन, अख़दय चइल काली। तो राधा उसको बोलती है, हमको मारने के लिए आज तक गोली नहीं बना है फकीर, और थोड़ा दिन देखो, और थोड़ा दिन हम असरा देख रहे हैं, तुम भी असरा देखो, जिस दिन तुम्हारा पाप का घड़ा भरेगा उसी दिन हम मरेंगे और तुम्हारा जो दफनाने का गड्ढा है उसको देख के ही हम मरेंगे, बोल रही है। फिर वहां से चली जाती है। अब सेठ कले कले बोंगाय टिबुलन घुसी लवर की। थू जल्ली नू बझरका ओड़ा उड़ियारा केरा। जिंदगी नू पहली बार एन घोखा धोखा मोक्कन, सेठ फकीर चंदस धोखा मोक्खस। छी, केचका राधा दिम हुरमिन बगड़ाचा चिच्चा। तो सेठ बोलता है, जाओ जाओ भागो यहाँ से, बोलता है, और टेबल को एकदम ऐसा मारता है। उसके बाद बोलता है, थू, जल्ली नू बझरका ओड़ा उड़ियारा केरा, बोल रहा है, एकदम मेरे जाल में जो चिड़िया फंसी थी वो उड़ गई। जिंदगी में पहली बार फकीर चंद धोखा खाया है, यानी कि वो पहले भी बहुत सारी लड़की को इस तरह से फंसा चुका था। जिस तरह की हम लोग उढ़ारी का कहानी में पढ़े थे ना, उसमें जो चाय बागान का मालिक लोग हुआ करता था, ईटा भाटा का मालिक लोग हुआ करता था, वो लोग मजदूर लोगों की बेटी बहन के साथ शोषण किया करता था। तो ये उसी टाइम पीरियड का कहानी है, तो इसमें उसी चीज़ को दिखाया गया है। तो सेठ फकीर चंद भी उसी टाइप का आदमी था और ये महिलाओं का शोषण करता था, है ना। तो बोलता है, छी केचका राधा दिम हुरमिन बगड़ाचा चिच्चा, बोलता है कि ये राधा ही सारा कुछ बिगाड़ दी। ख़ेक्खन रगदानुम, ऐसे ऐसे करता है, कुद्दस इधर उधर घूमता है, उसके बाद पर्दा बंद हो जाता है। तो यहाँ पे ये दृश्य खत्म होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग अगला दृश्य करेंगे। अगर आप लोग इस वीडियो को यहाँ तक देख रहे हैं, मतलब आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा है, तो थोड़ा सा 1 मिनट और सुन लीजिए। तो मैं आप लोगों के लिए इतनी मेहनत के साथ वीडियो बनाता हूँ, तो मैं भी चाहता हूँ कि आप भी थोड़ा सा मेरे लिए मेहनत करें और टाइम निकाल के कम से कम पाँच लोगों तक इस वीडियो को पहुँचाएं, ताकि जिन तक ये वीडियो पहुँचे उनको भी लाभ मिले और मेरा चैनल को भी ग्रोथ होने में थोड़ा सा मदद मिले। और मैं आप लोगों के लिए काफ़ी टाइम लगा के इस तरह का वीडियो बनाता हूँ, तो थोड़ा सा टाइम निकाल के आप भी कम से कम एक कमेंट ज़रूर कर दीजिए। वीडियो कैसा लगा उसके बारे में बता दीजिए, आगे के वीडियो में क्या चाहिए वो बता दीजिए। अगर कुछ इम्प्रूव करना है, कुछ इस चीज़ में लग रहा है कि ये चीज़ नहीं होना चाहिए था, अगले वीडियो में उस चीज़ को इम्प्रूव करना है, तो वो भी आप लोग सजेशन दे सकते हैं। और लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।